और आप मेंसे बहुत कम लोगों को पता होगा, मैं आज बता देना चाहता हूँ चुरू में जो उमीद्वार है दिवेंद्र और दिल्ली में है नरेंद्र आप मेंसे बहुत कम लोगों को पता होगा, दिवेंद्र के साथ मेरा बहुत पूराना नीकट नाता रहा है और जब मैं देवेंद्र को पहली बार मिला, जब मैंने उसकी मा की बाते सुनी मेरे मन को छूग गया, कि मेरे देश के आन बान के शान के लिए सेखावटी की गरीब मा, अनपड मा, अपना बेटा जिसका शरीर मुसीबतों से गुजारा करने वाला शरीर है लेकिन उसको भी दुनिया में देश का नाम रोशन करने के लिए मा प्रेरित करती है और देवेंद्र भी गरीबी की परवा किये बेला, जी जान से जुड़ करके भारत का सम्मान बढ़ाया है देवेंद्र को टिकर देने के पीछे, मोदी का मकसद यही था, कि जो गरीब मा का बेटा होता है, उसके सपने भी पूरे होने चाहिए मोदी का देवेंद्र को टिकर देने का मकसद यही था, कि मेरे देश के जो खिलारी है, पूरे हिंदुस्तान के खेल जगट के बेटे बेटियां हैं, उनको प्रोच्छान मिले, कि आपका खेल का कारकाल, यह देश कभी भूलने वाला नहीं है, और उसका सिंबॉल, यह हमार देवेंद्र है, और इसले में चुरू बास्चियों से विशेश रुपते, ऐसा गरीबी से ही लड़ा ऐसा नहीं, दुनिया में जाकर के देश का डंका बजाया, ऐसे मेरे साथी को, चाहे वो चुरू हो, जुझनु हो, या सिकर हो, आप भारतिये जनता पार्टी को दीजिये, और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ,